तो सेकंड वीकेंड टेस्ट का क्या रहा रिजल्ट fighter के लिए? क्या fighter सेकंड वीकेंड के टेस्ट में पास हो रही है कि नहीं हो रही है? ये सारा डाटा लेकर आ गया हूं मैं मनीष शर्मा, आप देख रहे हैं Jan Gan Man Reacts यानी at the rate JGMReacts। तो ये रिजल्ट आ चुका है, अब लगभग लगभग सामने आ गया। फाइनल रिजल्ट तो कुछ घंटे बाद आएगा, लेकिन ये तय हो गया है कि सेकंड वीकेंड के टेस्ट में fighter फिल्म हो गई है पास। क्यों हम ये बात कह रहे हैं? डाटा इस बात को कह रहा है, ये बात हम भी नहीं कह रहे हैं, डाटा कह रहा है। कैसे कह रहा है वो आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो आपको दिखाते हैं सेकंड सैटरडे का कलेक्शन क्या रहा। सेकंड सैटरडे को fighter फिल्म ने साढ़े दस करोड़ रुपए कमाए थे, लेकिन जब हम कंपैरिजन करते हैं hrithik roshan की बाकी फिल्मों के साथ तो ये फिल्म कहां ठहरती है? तो लीजिए, वॉर फिल्म से जब हम कंपैरिजन करते हैं तो वॉर फिल्म ने सेकंड सैटरडे के अंदर ग्यारह करोड़ अस्सी लाख कमाए थे, क्रिश थ्री ने चौदह करोड़ बीस लाख कमाए थे, बैंग बैंग ने छह करोड़ बीस लाख कमाए थे और fighter ने दस करोड़ पचास लाख। अब इस कंपैरिजन में देखेंगे तो नंबर तीन की फिल्म लग रही है hrithik roshan की जो टॉप ग्रॉसिंग फिल्म्स हैं उसके अंदर। लेकिन अगर आप टॉप ग्रॉसिंग के अंदर बात करेंगे तो कहीं ना कहीं क्या ये सवाल है कि नंबर तीन पर रहेगी या नंबर दो पर पहुंचेगी, ये सवाल अब पता चलेगा सेकंड वीकेंड टेस्ट के बाद में। तो चलिए अब संडे का कलेक्शंस देख लेते हैं। संडे के दिन वॉर ने कमाए थे करीब करीब चौदह करोड़ रुपए, यानी तेरह करोड़ नब्बे लाख रुपए। क्रिश थ्री ने यहां बंपर बंपर कमाई की थी सोलह करोड़ तीस लाख रुपए। बैंग बैंग ने आठ करोड़ कमाए थे और fighter फिल्म शाम सात बजे तक के डाटा के हिसाब से आठ करोड़ से ज्यादा कमा चुकी है। तो अब यहां पर आज की जो बुकिंग्स बाकी हैं और जो कलेक्शन बाकी है उसके हिसाब से ये फिल्म बारह करोड़ से ऊपर जाएगी कंफर्म तौर पे और पंद्रह करोड़ तक भी जा सकती है। तो चलिए हम ये मान के चल लेते हैं कि किसी भी कंडीशन के अंदर ये वॉर को टक्कर देती हुई नजर आ रही है। चौदह करोड़ के आसपास का कलेक्शन यहां मान लेते हैं अगर, तो ये वॉर को टक्कर दे रही है कलेक्शंस के लिहाज से। अगर आप इस लिहाज से देखेंगे तो ये एक फिल्म कहां पहुंचेगी, जरा इसका अंदाजा लगाइए। ये लीजिए, सेकंड वीक का डाटा मैं आपके सामने रख रहा हूं, टोटल सेकंड वीक का। सेकंड वीक कलेक्शन कहता है वॉर ने करीब करीब पचास करोड़ कमाए थे, क्रिश ने करीब करीब उनसठ करोड़ अट्ठाईस लाख कमाए थे, बैंग बैंग ने बत्तीस करोड़ रुपए कमाए थे। और fighter फिल्म कितना कमाएगी? fighter फिल्म की कमाई तीसरे हफ्ते के अंदर जो पूरी संभावना है वो चालीस से पैंतालीस करोड़ के बीच रहेगी, क्योंकि इसका सेकंड वीकेंड की ओपनिंग बहुत शानदार रही है। पहले तीन दिन आप मिला लीजिए तो तीन दिन के मिला के करीब करीब तीस करोड़ के आसपास ये कमाई कर लेगी। लेकिन बाकी डेज में अब ये सवाल है, ये सवाल बनता है कि अगर बाकी डेज का कलेक्शन, बाकी चार दिन का कलेक्शन भी अच्छा रहता है तो जाहिर तौर पर ये फिल्म ऊपर जाएगी वॉर से। लेकिन अगर सेकंड मंडे से, जो कल के टेस्ट में पता लग जाएगा, सेकंड मंडे का टेस्ट जो है, अगर वहां पर इस फिल्म ने मतलब पिछली बार जैसे छह सात करोड़ के आसपास की कमाई हो रही थी वीकडेज वीकडेज में, तो अगर वैसा मेंटेन कर लिया तो ये फिल्म बहुत लंबा चलेगी, मान लीजिएगा। लेकिन अगर उतना नहीं कर पाई, दो करोड़ तीन करोड़ के आसपास आ गई, तो समझ लीजिएगा फिल्म के लिए अपना बजट निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो खैर आप जरा टॉप फाइव hrithik roshan की ग्रॉसिंग फिल्मों के साथ एक बार इसका कंपैरिजन करके देखते हैं, तो फिर आप देखेंगे कि ये फिल्म कहां भी आके बैठती है। तो इस लाइन में नंबर पांच पर जो फिल्म है ये है आपकी अग्निपथ। टॉप ग्रॉसिंग फिल्मों की बात कर रहे हैं, सिर्फ hrithik roshan की। इंडिया नेट में इसने 118 करोड़ रुपए कमाए थे, इंडिया ग्रॉस में 160 करोड़ रुपए कमाए थे और वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में एक सौ छियानवे करोड़ कमाए थे। अब आप देखेंगे fighter फिल्म इससे तो कहीं ऊपर निकल चुकी है, लेकिन एक कंपैरिजन ये भी है कि ये तो फिल्म 2012 की थी और अब 2024 चल रहा है, 12 साल बाद में तो बहुत ज्यादा डाटा का अंतर आ जाता है अगर आप आंकड़ों के रुपयों के कैलकुलेशंस के हिसाब से बात करें तो। खैर ये अभी तक टॉप फाइव के अंदर शामिल है, तो मोस्ट प्रॉब्ली अब ये टॉप सिक्स के अंदर पहुंच जाएगी, टॉप फाइव में इसकी जगह ले लेगी अब fighter, बल्कि कहना चाहिए ले चुकी क्योंकि इतना तो कलेक्शन कर चुकी है। इसी तरह सुपर थर्टी जो 2019 में आई थी, एक सौ सैंतालीस करोड़ इसने इंडिया नेट में कमाए थे, इंडिया ग्रॉस में एक सौ इकहत्तर करोड़ की कमाई की थी और वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में दो सौ दस करोड़। अब यहां वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में तीन सौ करोड़ की कमाई तो फिल्म कर चुकी है, दो सौ पचास करोड़। अब यहां सवाल है क्या दो सौ पचास करोड़ इंडिया नेट के अंदर ये फिल्म कमा पाएगी कि नहीं कमा पाएगी, लेकिन जो एक सौ सैंतालीस का आंकड़ा है सुपर थर्टी का, इससे तो ऊपर निकल चुकी है। तो यानी नंबर थ्री की लड़ाई में क्या ये बैंग बैंग को टक्कर दे पाएगी कि नहीं दे पाएगी। बैंग बैंग ने कितने कमाए थे? बैंग बैंग ने कमाए थे एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए इंडिया नेट के अंदर, इंडिया ग्रॉस में दो सौ सत्तर और वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में तीन सौ चालीस करोड़। अभी हमने जो डाटा देखा, जो वीक सेकंड वीक वीकेंड का जो हमने डाटा देखा, उसके हिसाब से ये बैंग बैंग से कहीं ज्यादा कमाती हुई नजर आ रही है। तो उस लिहाज से आप देखेंगे तो एक सौ इक्यासी करोड़ तो इस फिल्म को पार करना ही करना है, ये तय है। आ, अगर आप अभी की बात करेंगे तो अभी तक टोटल आप देखेंगे आज का मिला के करीब करीब एक सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास ये फिल्म आ, कमा लेगी आज, अगर हम मिला ले तो। तो उस लिहाज से आप देखें तो बैंग बैंग को तो पीछे छोड़ना तय हो गया है, किसी भी हालत में बैंग बैंग को तो पीछे छोड़ ही देगी। अब सवाल यह है कि इसकी टक्कर कहां से होनी है hrithik roshan की बाकी फिल्मों के हिसाब से। तो अब दो फिल्में ऊपर बसती हैं, यानी टॉप थ्री फिल्म तो fighter आ चुकी है, टॉप थ्री तो में तो आ चुकी है। अब क्या टॉप टू बनेगी या नंबर वन बनेगी, ये सवाल बाकी है, ये डाटा आपको बताएगा। क्रिश थ्री दो, दो, दो हज़ार तेरह में आई थी, जो मेरे हिसाब से fighter से कहीं बड़ी हिट है, वो कहीं बड़ी हिट है। तो खैर दो सौ चवालीस करोड़ रुपए उसने इंडिया नेट में कमाए थे, इंडिया ग्रॉस में तीन सौ तेरह करोड़ रुपए और वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में तीन सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। अब ये दो सौ चवालीस का जो आंकड़ा है ना इंडिया नेट के अंदर, ये fighter के लिए अब भी आसान नहीं है, अब भी आसान नहीं है, क्योंकि आप कुछ भी कर लीजिए fighter फिल्म के लिए वीकेंड के अंदर चालीस पैंतालीस करोड़ रुपए कमाना ये ठीक है, लेकिन जब हम कंपैरिजन करते हैं बाकी फिल्मों से सेकंड वीकेंड में कितना कमाया, तो आप ये देखिए, आ, मैं फिर बता रहा हूं, पचास करोड़ रुपए वॉर के थे, क्रिश थ्री के साठ करोड़ के आसपास थे, और यहां इसकी कमाई चालीस से पैंतालीस करोड़ के बीच बैठती हुई दिख रही है। तो उस लिहाज से देखेंगे तो क्रिश थ्री ने सेकंड वीक में भी अच्छा कमाया था और थर्ड वीक में भी अच्छा कमाया था, तो क्या ये उसको पछाड़ पाएगी, ये थोड़ा सा यहां मुश्किल लग रहा है।
अब वॉर के अंदर बात करें, नंबर वन जो ग्रॉसिंग मूवी है Hrithik Roshan की, जो अक्रॉस में पसंद की गई थी, वो 318 करोड़ रुपए इंडिया नेट में कमाए थे, इंडिया ग्रॉस में 375 करोड़ कमाए थे और वर्ल्ड वाइड ग्रॉस में 471 करोड़ रुपए कमाए थे। मौजूदा जो कमाई है fighter की, उसके हिसाब से ये fighter को पछाड़ नहीं पाएगी, fighter इसको नहीं पछाड़ पाएगी वॉर को, fighter इससे काफ़ी पीछे रह जाएगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पर जो था फ्रॉम the day one, 500 crore का, क्या 500 करोड़ तक पहुंच पाएगी? क्योंकि उसको, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो 250 करोड़ की फिल्म है। अगर वो मुनाफे में रहना चाहती है तो इंडिया नेट में 500 करोड़ के आसपास पहुंचना होगा, जो बहुत मुश्किल लग रहा है, बहुत मुश्किल लग रहा है। लेकिन अब दूसरा सवाल, क्या अपना बजट निकाल पाएगी कि नहीं निकाल, निकाल पाएगी, ये अब आपको मंडे को पता लग जाएगा। मंडे को जैसे ही डाटा आएगा ना, पूरे दिन का डाटा जब खत्म होगा, तो क्या ये 6 करोड़ के आसपास पहुंचती है या 3 करोड़ के आसपास पहुंचती है, इससे बहुत सारी चीजों का जवाब मिल जाएगा। अगर 3 करोड़ के आसपास पहुंचती है तो आप यकीन मानिएगा कि अगले हफ्ते का जो डाटा होगा वो 20 करोड़ से ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि वो एक फिल्म की ट्रेजेक्टरी नजर आ जाती है। तो यहाँ ट्रेजेक्टरी तो हमें नजर आ गई कि फिल्म किस तरह बढ़ रही है, ये तो हमने पहले अंदाजा लगा लिया था कि फिल्म 40-45 करोड़ के आसपास रहेगी। तो अगर उस लिहाज से देखेंगे तो अगले हफ्ते 20-22 करोड़ के आसपास रहेगी, फिर उससे अगले हफ्ते और कम हो जाएगी। तो उस लिहाज से आप देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा 250 करोड़ तक पहुंचना इसका बहुत आसान नहीं होगा, रास्ता आसान नहीं होगा। खैर, नज़र बनी हुई है, जो होगा देखते रहेंगे। लेकिन अभी जो fighter के सामने चुनौती है वो Hrithik Roshan की नंबर 2 फिल्म बनेगी या नंबर 3 फिल्म बनेगी। अगर जैसी ऑक्यूपेंसी आज है ना, अगर ऐसी ऑक्यूपेंसी उसको आगे भी मिल गई तो फाइटर्स चल जाएगी। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आ रही है fighter के साथ में? प्रॉब्लम ये आ रही है कि शहरों के अंदर तो चल रही है, आज भी जो भीड़ दिख रही है वो मल्टीप्लेक्सेस में, बुक माई शो उठा के देख लीजिए, आपको सोल्ड आउट मिल जाएंगे, आपको हाउसफुल मिल जाएगा, आपको फिलिंग फास्ट मिल जाएगा, शाम के टाइम भी, रात के टाइम भी, सब जगह नजर आ रहा है। तो लेकिन ये सब शहरों के अंदर है, मास पॉकेट्स में, टीयर 2 सिटीज़ में, टीयर 3 सिटीज़ में, वहाँ इस फिल्म को लेकर इतनी डिमांड नहीं है। और क्यों नहीं है, ये कहीं ना कहीं बात कही जा रही है कि बहुत अर्बन फिल्म है, मतलब आम जो देसी जनता के साथ है वो कनेक्ट नहीं कर पा रही है। खैर, अगर फिल्म यहाँ चलती है, आप ऑक्यूपेंसी को मैं बात कर रहा था, मॉर्निंग शोज में 17%, जो मुझे लग रहा है कि ओपनिंग के बाद में आप सबसे अच्छी रही है, आफ्टरनून में 31 से ऊपर है और इवनिंग शोज में 41। ये बहुत अच्छी ऑक्यूपेंसी रेट मानी जा सकती है कि 41% लोग फिल्म देखने अगर पहुंच रहे हैं फिल्मों के अंदर, तो it's a very good thing, good thing. और नाइट शोज के अंदर भी मुझे लग रहा है कि 40 से 40 के आसपास ही रहना चाहिए। तो लेकिन अब कुल मिलाकर सपोर्ट तो इसको हर जगह से मिल रहा है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि शहरों में मिल रहा है, मल्टीप्लेक्स में मिल रहा है, मास सिनेमा जो है, जो सिंगल सीट सिनेमा है, वहाँ इस फिल्म उतना पहुंच नहीं पा रही है। कहीं कोई प्रमोशन की दिक्कत रह गई है क्या, कहीं कोई कंटेंट की दिक्कत रह गई, ये सारे सवाल तो फिल्म वालों को ही देने हैं। लेकिन हम तो आपके सामने डाटा लेकर आए हैं, इस डाटा के हिसाब से ये Hrithik Roshan की टॉप 3 फिल्मों के अंदर शामिल होने जा रही है।
और उसको तो खैर कोई रोक नहीं सकता। अब सवाल सिर्फ इतना है कि नंबर टू बनेगी कि नंबर वन बनेगी, ये सवाल का जवाब आपको अगले एक हफ्ते के अंदर अंदर मिल जाएगा, जैसे जैसे आगे डाटा बढ़ता जाएगा। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल कि अपना बजट पूरा कर पाएगी जो ढाई सौ करोड़ का है, जो मेगा बजट फिल्म है, मेगा बजट। तो देखते हैं, नजर बनी हुई है, जैसा अपडेट होगा आपके लिए लाते रहेंगे। नमस्कार।